Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं आप अपने बॉडी को 10 मिनट में डिटॉक्स कैसे कर सकते हैं और ये बिल्कुल आजमाया हुआ तरीका है। उससे पहले हम जान लेते हैं कि अपने बॉडी को क्यों डिटॉक्स करना चाहते हैं। फ्रेंड्स, आजकल की मॉडर्न लाइफस्टाइल में हम बहुत ही पोल्यूटेड एयर इनहेलर करते हैं और उसके साथ साथ हम फास्ट फूड या पैकेज फूड खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं, जो हमें डायरेक्ट नेचर से नहीं मिलते हैं और ये डाइजेस्ट करने में बहुत ही प्रॉब्लम करते हैं और ये हमारे आंतों में जाकर चिपक जाते हैं और सालों तक हमारी बॉडी में ऐसे ही सड़ते रहते हैं। उसके लिए बहुत ही बेस्ट उपाय है Oil pulling. तो ये वेस्टर्न कंट्री में बहुत ही पॉपुलर हो चुका है। फ्रेंड्स, इस Oil pulling के या इसको गंडूश भी बोलते हैं, तो इसके बहुत ही गजब फ़ायदे हैं। इस Oil pulling से आपकी बॉडी से विषैले तत्वों को बाहर निकाल देता है। सर दर्द, माइग्रेन या साइनस, अनिद्रा, अगर आपकी दांतों की कोई प्रॉब्लम है, स्किन की प्रॉब्लम है, उसको दूर करता है। ऐसे बहुत सारे बेनिफिट इस Oil pulling से आपको मिल जाते हैं। Oil pulling के लिए आप कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं, तिल का तेल या मस्टर्ड ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं या कोकोनट ऑयल तो बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। तो आप इसमें कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं। इस Oil pulling को आप दिन में कभी भी कर सकते हैं, जब भी आपको फ्री टाइम मिल जाता है तो बस आपको 10 मिनट निकालने हैं और इस Oil pulling को आपको यूज़ करना है। इस तेल को कैसे यूज़ करना है आगे आपको मैं वीडियो में दिखाने वाली हूँ, तो इसलिए आप इस वीडियो में लास्ट तक जमे रहिए और इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि आप कोई भी इसमें इंफॉर्मेशन जो है मिस ना कर सके।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
तो Oil pulling के लिए हमें लेना है 2 चम्मच तेल। तो मैं यहाँ पे कोकोनट ऑयल ले रही हूँ, चाहे तो आप तिल का तेल या सरसों का तेल यानी मस्टर्ड ऑयल भी ले सकते हैं। तो कोई भी तेल हमें 2 चम्मच लेना है। तो इसको कैसे यूज़ करना है मैं आगे आपको वीडियो में दिखाती हूँ। तो पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ 2 चम्मच कोकोनट ऑयल यानी नारियल का तेल, और ये 2 चम्मच तेल आप अपने मुंह में रखना है और इस दौरान आप अपना कोई भी काम कर सकते हैं। 10 मिनट बहुत ज़्यादा होते हैं पता है, लेकिन आप इसको पहले 5 मिनट से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो इस तेल को आप अपने मुंह में रखना है ताकि आपके जो बॉडी में विषैले तत्व है तो उसको ये तेल बाहर निकालने में बहुत ही मददगार होते हैं। फ्रेंड्स, Oil pulling यानी इसका साफ-साफ मतलब होता है तेल से कुल्ला करना। जैसे आप पानी से कुल्ला करते हैं वैसे ही तेल से कुल्ला करना होता है।
फ्रेंड्स, 15 से 20 मिनट तक आप इस दो चम्मच तेल को मुंह में भरकर कभी दाएं कभी बाएं ले जाकर कुल्ला कर सकते हैं और इसको अब बहुत ही अच्छे से कुल्ला करना है ताकि आपकी जो हानिकारक जर्म्स है या बैक्टीरिया है वो ऑयल से फ्रेंड इससे आपके मुंह में जो बदबू है वो भी चली जाती है। तो इसके बहुत सारे बेनिफिट आपको मिल जाते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हंसते रहिए, खुश रहिए, मोस्ट इम्पोर्टेंट खाते रहिए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।